तो गाइस स्वागत है आपका अपने इस चैनल फिर से एक बार जिसका नाम है Vizu stock market hints. Guys बात करेंगे हैप्पीएस्ट माइंड के ऊपर, क्या अभी हमें खरीदना चाहिए जिसने नहीं लिया, जिसने ये रैली मिस कर दी है क्या उसको अभी खरीद देना चाहिए, कहाँ के शॉर्ट टर्म टारगेट्स आ रहे हैं निकल कर, पूरी टेक्निकल एनालिसिस के साथ प्योरली आपके साथ सब कुछ प्रेजेंट होगा। क्यों बढ़ा है वो तो रीजन आप जानते हैं, तो उसके ऊपर इतना ज़्यादा विस्तार में बात नहीं करेंगे। उससे पहले बता दूं भाई I P O दो दो आने वाले हैं सात जुलाई को, पैसा रख लो रेडी क्योंकि आने वाला बहुत ही मजा है। और इस महीने ज़्यादातर तो भाई सारे ही I P O इसी महीने लॉन्च हो रहे हैं जुलाई और अगस्त में। तो भाई यहाँ पे ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया G R infra I P O and clean science technology, इन दोनों का कंपैरिजन भी किया है, साथ साथ में इंडिविजुअल दोनों का बता रखा है। एंड कहाँ पे आपको जो है दाव खेलना चाहिए, कहाँ पे कितने परसेंट लिस्टिंग गेन का क्या मिल सकता है पूरा तिगड़म, एंड फ्यूचर किसका अच्छा है, तो मैं हिंट दे देता हूँ जी are infra का, ठीक है। तो आप जाके वीडियो को देख लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में डालो, वरना वीडियो सेक्शन में स्क्रॉल कर लो, मिल जाएगी वीडियो गाइस। ओके चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं अभी। तो गाइस ना मैंने हैप्पीएस्ट माइंड का चार्ट पैटर्न खोला है, एक दिन में भी देखोगे तो भाई आज ही आज में जो इसने छः परसेंट फिर से मारा है। अगर यहाँ पे देखता तो ऊपर जाता था ये सात आठ परसेंट आज भी गया था। बाकी अगर पाँच दिन में भी देखोगे तो भाई पाँच दिन में भी इसने पच्चीस परसेंट दे दिए हैं, एक महीने में तो भाई पैंतीस परसेंट तक दे दिए हैं, छः महीने में देखोगे तो टू फिफ्टी टू परसेंट के इसने ऑलरेडी रिटर्न दे दिए हैं। बाकी ज़्यादा पुरानी नहीं है कंपनी, आप अच्छे से जानते हैं, है ना। यहाँ से हुई है स्टार्ट अभी ट्वेंटी ट्वेंटी से सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी, एंड वहाँ पे भी देखोगे तो टू थर्टी सिक्स परसेंट के आसपास के रिटर्न है, काफ़ी अच्छा है। बाकी एक बार डिलीवरी पे क्या सीन चल रहा है इस समय एक बार जाके चेक कर लेते हैं फटाफट। गाइस देखो एक चीज़ ना आपको समझने पड़ेगी, छोटी सी लर्निंग है पर ज़िंदगी भर काम आएगी इक्विटी मार्केट में आपको। देखो जो चीज़ सबको पता होती है वहाँ पे हमारे विनिंग चांसेस कम हो जाते हैं। किसका डायलॉग अगर पता है तो नीचे कमेंट करो। एंड ये डायलॉग बहुत ही फेमस भी है एंड हर कोई इसके बारे में भाई जानता भी है। देखो जब चीज़ें सबको पता लग जाएंगी तब हमारे विनिंग चांसेस कम हो जाएंगे, इसका क्या है मतलब। तो सीधी सी बात है भाई, देखो अब सबको पता चल चुका है, हर टीवी न्यूज़ पे यही शेयर छा रहा है, तो अब यहाँ पे ऑपरेटर्स एक्टिव हो सकते हैं। बाद में डिस्कस करेंगे, लास्ट में ज़्यादातर ये सब चीज़ें डिस्कस करूंगा, अभी मेन मेन मुद्दे पे आ जाते हैं फटाफट से। बाई क्वांटिटी ऑलरेडी लग रखी है दो लाख चौबीस हज़ार आठ सौ बीस, भाई देख रहे हो मतलब। और बाकी अगर सिक्योरिटी बाय डिलीवरी की बात करें तो भाई ऑलरेडी सत्रह लाख नब्बे हज़ार की क्वांटिटी उठा ली गई है। बहुत ही बेहतरीन शेयर, एक दिग्गज शेयर भाई I T sector का mid cap sector, mid cap stock है, ठीक है। बट हाँ जो भी है रिटर्न बहुत तगड़े दे रहा है एंड आगे भी देगा। I T sector में बूम पहले भी मैंने कहा था आएगा एंड अभी भी मेरा यही मानना है भाई, अभी ये बूम कुछ भी नहीं है, एक्चुअल में जो बूम आना है वो आएगा। क्यों आएगा अभी रीजन भी डिस्कस कर लेंगे गाइस। तो सबसे पहले भाई शॉर्ट टर्म वालों के लिए बात कर लेते हैं। यहाँ पे मनी कंट्रोल पे ये सुबह सुबह आर्टिकल पोस्ट हुआ था, what should investor do with B E L and happiest mind. हमें मतलब है हैप्पीएस्ट माइंड से, तो हम हैप्पीएस्ट माइंड ही स्क्रॉल करेंगे एंड let's see कहाँ है हमारा हैप्पीएस्ट माइंड, ये है। देखो Post rupees nine five five, देखो नाइन फाइव फाइव एक इंपॉर्टेंट लेवल था एंड वहीं से ब्रेकआउट दिया है इसने, हैज़ बीन ग्यारह सौ अस्सी तक चला गया था। एंड अभी अगर बात करूं कि आगे क्या सीन रह सकता है तो ये है, देखो on the daily weekly basis it has formed a strong price volume breakout, price volume का ब्रेकआउट आया है, स्ट्रक्चर बना है with clearly suggest further up trend from current levels, ठीक है। And for the swing trader, देखो स्विंग ट्रेडर जो है अब तो मैं बोलूंगा यार देखो फ्रेश एंट्री वाले ना लो अभी, एज अ स्विंग अगर आप प्ले करना चाहते हैं, क्योंकि अब जो मूवमेंट है वो शायद अब मंडे को हमें खत्म हुआ और दिख सकता है, या फिर एक नॉर्मल कंसोलिडेटेड फेज में, या फिर नॉर्मल एक ऐसे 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 रह सकता है, ठीक है। तो मंडे की लास्ट में आपको अगर मिलता है कोई ब्रेकआउट तो मैं Telegram पे देने की कोशिश करूंगा अगर मिलता है तो, बट पर्सनली स्विंग ट्रेडर अब इससे दूर रहूँ। इन्होंने तो कह दिया कि मैं हाँ तेरह सौ रुपये तक जाएगा, बट ये स्विंग ट्रेडर के लिए शॉर्ट टर्म के लिए मैं बोलूँगा, मतलब क्या है शॉर्ट टर्म का एक से दो महीने का ये target है, ठीक है, तेरह सौ रुपये का। तो इतना मैं बोल सकता हूँ आपको कि हाँ एक आध महीना लग जाएगा अब तेरह सौ का लेवल इसको टच करने में। स्विंग देखो स्विंग क्या होता है, स्विंग भी यही रहता है एक से चार हफ्ते का, बट पर्सनली मुझे लगता है कि ये आठ हफ्ते तक भी ले सकता है, इसलिए मैं कह रहा हूँ शॉर्ट टर्म के लिए प्ले करना अगर एज अ अभी कोई खरीदने वाला है, और अगर लॉन्ग टर्म खेलता तो टेंशन ही क्या है, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। अब देखो मैं इतना बुलिश क्यों हूँ इस पर या फिर किसी भी I T stock पे, इसका आपको रीजन समझना पड़ेगा। अब क्या आ रहा है भाई, फाइव जी आ रहा है, ठीक है, ये मेरी सोच है, हो सकता है मैं यहाँ पे गलत जा सकता हूँ। अगर आपको लगता है कि नहीं ये जो है भाई तेरी सोच गलत है, तू ऐसा सोचा है तो ये गलत है, अगर ऐसा लगता है तो भाई नीचे कमेंट कर दो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं बल्कि खुश होऊंगा भाई आपके कमेंट्स पढ़ गई, चलो कोई तो ऑडियंस है जो एक्टिव है, है ना। तो भाई अगर ये चीज़ गलत लगती है और सही भी लगती है अगर, तो भाई नीचे भी कमेंट कर देना, हाँ भाई सही बात है, I T sector में बूम आ सकता है इस रीज़न की वजह से। रीज़न क्या है, मेरा रीज़न है, मुझे नहीं पता आप लोग क्या सोचते होंगे, कोई और क्या सोचता है। देखो जब फाइव जी आएगा तो यहाँ पे क्या होगा, फ़ायदा तो भाई कंपनीज को भी होगा जो इनके एम्प्लॉयज़ हैं। अभी अभी फोर जी चल रहा है, ठीक है, जैसे Infosys को हम ले लेते हैं, हैप्पीएस्ट माइंड को ले लेते हैं, टी सी एस को लेते हैं, ये सारी कंपनीज है I T की। अब क्या है, इनके जो एम्प्लॉयज़ हैं जो इनके लिए काम कर रहे हैं वो कौन से नेटवर्क पे काम कर रहे हैं, फोर जी का, ठीक है। फोर जी का कोई बैंड है इनके पास, फोर जी की जो है स्पीड वीड है, सब ठीक है। तो जब इनके पास भाई फाइव जी आ जाएगा या सिक्स जी भी आएगा कल को, भाई सेवन जी भी आएगा जब, तो इनकी स्पीड तेज हो जाएगी, है ना। तो जब ये अपलोडिंग करेंगे या फिर कुछ भी कर रहे होंगे काम तो उस पर स्पीड तेज हो जाएगी। स्पीड तेज होगी मतलब टाइम जो है, टाइम बचेगा। टाइम बचेगा मतलब इनके पास, कंपनी के पास और प्रोजेक्ट आएंगे जो ये इस टाइम में पूरा कर सकेंगे। तो एम्प्लॉयज़ का काम तो बढ़ जाएगा बट स्पीड भी तो तेज हो रही होगी, तो टाइम बच रहा होगा हल्का फुल्का। तो जो टाइम बचेगा उसमें इनको जो है ये मिनी मिनी प्रोजेक्ट्स हो गए, या फिर छोटा छोटा अगर एक एक मिनट भी एक एम्प्लॉय बचाता है तो वहाँ पे भाई अगर हज़ार एम्प्लॉय भी है तो हज़ार मिनट बच रहे हैं हर एक घंटे में भी अगर हम देखें तो। मैं ऐसे बोल रहा हूँ, ये एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको, है ना। तो कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव ग्रोथ आने वाले टाइम में है, ठीक है। जब ये बूम होएगा, फाइव जी सिक्स जी वाली चीज़ें आएंगी, ठीक है, नए नए जो है नेटवर्क प्लान्स बनेंगे, तब यार यहाँ पे बैंडविड्थ में जैसे इंप्रूव होगा यहाँ पे कंपनीज को I T sector को दोबारा से यहाँ से फायदा हो सकता है। ये मेरी पर्सनल थिंकिंग है, मुझे नहीं पता आपको इस चीज़ से सहमत तो नहीं हो, बट इससे मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में बहुत इफेक्ट पड़ सकता है गाइस, ठीक है। तो चलो अब आगे चलते हैं टेक्निकल क्लास पे। तो भाई उससे पहले ये पेड Telegram चैनल है जो कि फिलहाल फ्री है बस आपके लिए। क्यों है फ्री ये भी सुन लो भाई। फिलहाल क्योंकि ऑडियंस कम है इसमें, ठीक है, तो इसलिए फ्री है, सीधा सा रीजन है और कोई रीजन नहीं है सच। बाद में इसको पेड कर जाएगा, बट हाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में जैसे आप उस पर ज्वाइन करते हैं एंड आज अगर ज्वाइन कर लेते हैं तो जैसे वीडियो देखते हैं तो लाइफ टाइम आपके लिए फ्री है, जिंदगी में आपसे एक रुपया भी नहीं मांगा जाएगा। बट हाँ अगर आप इसमें बाद में ज्वाइन करते हैं Telegram पे तो फिर आपको जो है यहाँ पे कुछ अमाउंट यहाँ पे खर्चा करना पड़ सकता है, ठीक है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में नहीं मिलता है तो खुद जाकर सर्च करिए भाई वीजू स्टॉक मार्केट एंड्स, मिल जाएगा चैनल, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे मैंने शिवा मिल दिया था मई चौबीस को, एक महीने से ऊपर हो चुका है, ठीक है। एक महीने में हम कितना एक्सपेक्ट करते हैं, पाँच दस पंद्रह बीस परसेंट है ना, इतने बीस परसेंट तक एक्सपेक्ट कर लेते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा बोल रहा हूँ, मिनिमम तो पाँच परसेंट लेके चलते हैं हम। तो शिवा मिल्स मैंने दिया था एंड ये गिर गया था, ठीक है, मैंने बहुत पहले दिया था, बहुत पहले मैंने मतलब ये चौबीस मई से पहले, लाइक इसके तीन चार दिन पहले मैंने शिवा मिल्स दिया था एंड फिर ये गिर गया एंड लाइक फाइव या टेन परसेंट के आसपास जो गिर गया था ये शेयर। तो शॉर्ट टर्म वाले को मैंने बोला था भाई अगर एग्जिट करना चाहते हो स्टॉप लॉस लेके आप एग्जिट कर सकते हैं, बट पर्सनली मैं होल्ड करता, मैंने बता दिया देखो Shiva Mills I am personally not taking out even one share from my portfolio, but yes, no fresh entry. थोड़ी fresh entry उस समय अवॉइड करवाई मैंने। Safe trader can exit still some return getting. इस दिन रिटर्न मिले थे बट अगले दो तीन दिन में गिर गया था, दस परसेंट तक डाउन हो गया था या सात परसेंट कुछ हो गया था down. I am taking it for medium term. Medium term में रहता है तीन से लेकर छः महीने के बीच में। I haven't added much money, ये भी मैंने क्लियर बोला है। अगर कहीं आप, आपको लगता है यार ये शेयर अच्छा नहीं है और मेरे को पैसा लगाना है तो भाई कम पैसा लगाओ, सीधी सा फंडा है भाई, और कोई दिक्कत नहीं है। I will do average at lower level, ये भी मैंने क्लियरली बोल दिया भाई, नीचे गिरता तो मैं एवरेज कर लूंगा। I will tell where I will do. And आज देखोगे तो भाई इस शेयर में आपको पता कितने रिटर्न मिल रहे हैं, ध्यान से देख लो, सिक्सटी पॉइंट एट सिक्स। एक महीना अगर हम हॉलीडेज हटा दें तो एक महीना भी नहीं हुआ है, ठीक है, आठ तो छुट्टियाँ ही होती हैं भाई। तो ये होता है यार पावर, अगर पेशेंस है भाई आपके पास, अगर कन्विक्शन है आपको अपनी इंडस्ट्री में जो आपने सर्च करी हुई है, तो भाई हाँ आप जो है होल्ड कर सकते हैं बहुत ही आराम से उस चीज़ को, ठीक है। तो अभी Telegram पे कॉल्स थोड़ी कम हुई है, उसका रीज़न बहुत ही सिंपल सा है क्योंकि आजकल मार्केट थोड़ी चौपी चल रही है, बट फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको मैं कॉल्स वॉल्स दे दूँ, या पर्सनली कोई शेयर खरीद रहा हूँ तो वो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो इस टाइप के आपके साथ पूरे यहाँ पे डिस्कस होते रहते हैं शेयर्स वगैरह, आप फटाफट से आके ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, चल नहीं रहा है तो आपको खुद जाके सर्च करना है व्यू स्टॉक मार्केट। एक महीना मेरे बोलने पर ट्राई करो, ठीक है, एक महीना यहाँ पे कॉल्स लेके देख लो, पसंद आता तो ठीक है, नहीं आता है तो भाई एग्जिट कर सकते हैं एक महीने बाद, कोई दिक्कत नहीं है गाइस, पर ज्वाइन करके देखिए एक बार। तो गाइस अब मैंने डेली चार्ट पैटर्न खोला है हैप्पीएस्ट माइंड का एंड अभी भी एज सच यहाँ पे मैकडी में कोई दिक्कत नहीं है। मैकडी अभी भी बोल रहा है कि हाँ भाई बुलिश है मैं, ठीक है, यहाँ पे अभी बस दो ही कैंडल बनी है ऊपर की, यहाँ पे हिस्टोग्राम पे भी तो कैंडल तो शो कर रही है, कैंडल में भी एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं आई है अभी कि मैं बोल दूंगा हाँ भाई यहाँ से गिरावट शुरू हो जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है अभी सीन, ठीक है। तो मे बी पॉसिबल है तेरह सौ की जर्नी अपनी बहुत आराम से कंटिन्यू भी कर ले, जैसे मैंने बताया आपको कि चार हफ्ते से लेकर आठ हफ्ते के बीच से कभी भी आपको तेरह सौ तक दिख जाएगा शेयर। बाकी थोड़े टाइम पास कर सकता है, बट हाँ यहाँ पे जो है दो दिन ऑलरेडी हो चुके हैं इसके बुलिश कैंडल को। एंड आज की क्लोजिंग देखना इंपॉर्टेंट होगी। अगर आज की क्लोजिंग आज की क्लोजिंग इसकी मिल जाती है आपको जहाँ पे अभी ये है ग्रीन में, तो अगर मान लो इसी के आसपास क्लोज होता है बारह सौ तीस के आसपास या फिर बारह सौ ज़्यादा से ज़्यादा बारह सौ बीस से बारह सौ तीस के बीच में क्लोज होता है, तो आप बोल सकते हैं हाँ भाई इसमें आने वाले एक दो दिन और पॉजिटिव रह सकते हैं बहुत ही आराम से। मुझे कोई दुविधा नहीं होगी, मुझे कोई वो नहीं होगा, हैरियत नहीं होगी अगर मंडे और ट्यूसडे को भी इसने पॉजिटिव मूव दिया, अगर बारह सौ तीस के आसपास आज सस्टेन कर जाता है, ठीक है। बाकी अगर मैं बात करूँ, एक इंपॉर्टेंट मुझे चीज़ भी दिखानी है, that is R S I, relative strength index. भाई अस्सी से ऊपर जा चुका है, अट्ठासी जा चुका है, जो कि अपने आप में एक थोड़ा व्यू क्रिएट करता है। हाँ भाई अब स्टॉक जो है थोड़ा ओवरबॉट जोन में तो गिर सकता है। अब जैसे यहाँ पे देखो पिछली बार यहाँ पे था, इसका देखते हैं पैटर्न क्या बना होगा। Let's see यहाँ पे क्या सीन हुआ था। ये देखो यहाँ पे ये पैटर्न बना था, वही जैसे अभी चढ़ा था ना वैसे चढ़ा था यहाँ पे भी, ये देखो ऐसे ऐसे चढ़ा था। फिर उसके बाद गिरावट हुई, एक कंसोलिडेशन मारा और उसके बाद दोबारा इसने उछाल दिया है। तो मे बी पॉसिबल यहाँ पे भी हो ऐसे करके, मे बी पॉसिबल। देखो हिस्ट्री रिपीट होती है, बट अब देखते हैं इसमें क्या होता है। बाकी अगर मैं बात करूँ वॉल्यूम की, तो यहाँ पे भी वॉल्यूम बने थे, ये देखो यहाँ पे भी वॉल्यूम बने थे। आज भाई इसमें भाई बहुत ज़्यादा वॉल्यूम्स बन रहे हैं। एंड आज की अगर मैं बात करूँ तो आज के कल से भी ज़्यादा वॉल्यूम है, जो कि अपने आप में बहुत पॉजिटिव यहाँ पे दिखाता है। एंड लोग इसको खरीदने के लिए तैयार हैं, ऐसा इसमें क्लियरली यहाँ पे शो हो रहा है। तो तेरह सौ से मतलब तेरह सौ से पंद्रह सौ इसमें मैं आपको target दे रहा हूँ। तेरह सौ तो जाएगा जाएगा, आप पंद्रह सौ तक जो है ट्रेल करके चलिए स्टॉप लॉस को। मुझे नहीं पता पंद्रह सौ कब तक आएगा, क्या सीन रहेगा इसका, ठीक है, बट uh, मुझे लगता है पर्सनली कि पंद्रह सौ तक जा सकता है, बट यहाँ से स्टॉप लॉस ट्रेल कर लीजिए, बस इतना बोलूँगा। अगर आप शॉर्ट टर्म व्यू या मीडियम टर्म व्यू वाले हो तो स्टॉप लॉस ट्रेड कर लिए प्लीज़, ठीक है। बाकी अगर लॉन्ग टर्म के लिए कोई छोड़ना चाहता है भाई जरूर छोड़िए। जैसे मैंने आपको भाई बता दिया मैं क्यों बुलिश हूँ I T sector पर, ये तो एक रीज़न है भाई, बहुत छोटा सा रीज़न था जो मैंने अभी वीडियो में एक्सप्लेन किया, ये फाइव जी सिक्स जी वाला कनेक्शन, ये तो बहुत छोटा रीज़न है। इसके बाद भी भाई बहुत रीज़न है। अब जैसे ई वी भी आएगा कल को, है ना, ई वी सेक्टर जब आएगा तो ई वी में, या फिर ऑटोमेटिक कार्स बनेंगी ई वी में भी, तो उस ऑटोमेटिक कार में जो रहेगा वो इलेक्ट्रिकल और I T का मिक्सचर रहता है, तो वहाँ पे भी I T companies में बूम आएगा। फिर Infosys ने ऑलरेडी फाइव जी वगैरह के साथ पार्टनरशिप करी है। हैप्पीएस्ट माइंड का भी भाई बहुत अच्छा प्रॉफिट ग्रोथ बन रहा है यहाँ पे, बहुत बढ़िया कंपनी कर रही है। तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं भाई I T में, आने वाले टाइम में दो तीन साल में काफ़ी अच्छा बूम आपको I T में दोबारा दिखेगा। तो इसलिए कह रहा हूँ अगर है आपके पास शेयर तो एक भी शेयर मत बेचिए, बस लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ दिए, बल्कि इसको ऐड करने की सोचिए आप। अगर आपने ज़्यादा क्वांटिटी नहीं लिया तो कहाँ पे अब बोलते हैं ना भाई बाइंग बेस्ट लेवल कौन सा होता है, तो अब कभी भी शेयर आपको इसके आसपास मिले, देखो मुझे पता है बहुत नीचे का लेवल मैं दे रहा हूँ, बट यही इसका बाइंग जोन है, मैं कुछ नहीं कर सकता इसका। अब वो शेयर चला गया तो अपने टेक्निकल को मानने के अनुसार अगर मैं देखूँ तो यही बनेगा। ये एक रेजिस्टेंस था, बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था, जब पार किया तो अच्छे से पार किया, तो अब ये रेजिस्टेंस सपोर्ट बन जाएगा, सीधा सा फंड है। तो नाइन फिफ्टी सेवन का लेवल जो है ये अब एक्ट करेगा एज अ सपोर्ट। एंड कभी भी इसके आसपास अगर ऐसे डिप मारता है ये, या फिर ऐसे करके ये प्राइस एक्शन बना के ऊपर जाके नीचे आके फिर यहाँ से प्राइस एक्शन बनाता है, तो डरना नहीं है। नाइन फिफ्टी सेवन पे आप दोबारा ऐड कर लीजिए इस शेयर को, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। ये रहेगा पहले लेवल नाइन फिफ्टी सेवन का। अगर फर्दर गिरावट होती है तो भाई अगला लेवल जो एडिंग जोन बनेगा इसका वो रहेगा समवेयर अराउंड ये वाला लेवल, that is seven ninety one, ठीक है। यही दो लेवल्स है जो कि अभी फिलहाल दिखते हैं मुझे बेस्ट बाइंग जोन। बाकी तो अभी अभी तो शेयर उड़ रहा है तो उड़ने दो, और कोई दिक्कत नहीं है। जिसने होल्ड कर रखा है भाई होल्ड करो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर शॉर्ट टर्म वाले होते को सबके लिए बता देता हूँ, क्लियरली बता देता हूँ। अगर आपका व्यू है भाई एक वीक से लेकर चार वीक तक और आपने शेयर को खरीद रखा है तो स्टॉप लॉस आपको ट्रेल करना है, सीधी सी बात है, ठीक है। नहीं करोगे तो भाई आप फंसोगे, आपकी गलती होगी। अब जो भाई फोर वीक्स से लेके एट वीक्स के अंदर है, आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करने की जरूरत नहीं है, आप बस पकड़ के बैठे रहिए। यहाँ पे अगर गिर भी जाता है, एक नॉर्मल करेक्शन आता है तो डरना नहीं है। एंड फिर ये बूम लेगा एंड तेरह सौ तक के लेवल आपको आराम से दिखा देगा। Okay clear. अब आपका व्यू है मान लो चार से लेके छः मंथ्स के बीच का, ठीक है। इसमें आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट होल्ड, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं मान के चल रहा हूँ, देखो इससे पहले पहले जो लेना चाहता है शेयर करो, बाई करना चाहता है, वो मैंने बता दिया इन इन लेवल्स पे है। चार से छः महीने वाले व्यू भाई पंद्रह सौ के लिए वेट करिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। उसके ऊपर अगर वेट कर रहे हैं तो फिर मैं लॉन्ग टर्म आपको मान ले रहा हूँ। एंड लॉन्ग टर्म में ये शेयर भाई जैसे मैंने कहा भाई टेन एक्स की भी ग्रोथ हो सकती है इसमें, जैसा बूम आएगा इसमें, तो भाई ये पैंतीस सौ तो मैंने बस ऐसे लिख दिया है, कोई ऐसा कोई टारगेट नहीं है, वो बस आपको अट्रैक्ट करने के लिए ताकि आप वीडियो में आ जाएँ, इसलिए मैंने लिख दिया है। बट मेरे को <laughs> मेन बात यह है कि क्लियर कर दूँ भाई, देखो पैंतीस सौ के भी लेवल आएंगे। पैंतीस सौ क्या, अगर शेयर स्प्लिट नहीं हुआ तो ये शेयर दस हज़ार तक का भी जाने का पोटेंशियल रखता है। But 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 term and condition apply है। टर्म एंड कंडीशन सिंपल से है कि इसी तरह से अपना जो है प्रॉफिट बढ़ाते रहे, इसी तरह से इनका काम जो है चलता रहे जैसा अभी चल रहा है, ठीक है। अगर फंडामेंटली इसी टाइप के स्ट्रॉन्ग रहे तो भाई आने वाले टाइम में भाई दस हज़ार या बीस हज़ार तक भी गया है भाई डिक्सन, तो डिक्सन छब्बीस हज़ार तक भी गया है वो शेयर, छब्बीस कितना गया था वो, बीस बाईस तक भी गया था वो शेयर। तो ऐसे करके भाई पोटेंशियल है, बहुत सारा पोटेंशियल है स्टॉक में। अभी भी ये बुलिश ही है एक तरह से, क्योंकि अगर मैं इसका मंथली चार्ट पैटर्न खोल के दिखाऊँ आपको, ये देखो बस बस इतना देख लो, एक भी साइन है जहां पे मैं बोलूं कि भाई यहाँ पे नेगेटिव कैंडल है, एक भी साइन यहाँ पे, एक भी साइन नहीं है गाइस। यहाँ पे खुला ये, यहाँ पे देखो, यहाँ पे ऐसे करके ये स्टॉक खुला, यहाँ पे एक कॉन्सोलेशन मारा, उसका एक अप ट्रेंड में, और यह अप ट्रेंड अभी कंटिन्यू करेगा जहां तक मुझे लगता है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हाँ भाई पंद्रह सौ वाले लेवल भी आपको मिल सकते हैं, बट वेट करना पड़ेगा आपको, काफ़ी वेट करना पड़ेगा। एंड अगर लॉन्ग टर्म के लिए जाते हो तो भाई पैंतीस सौ के भी लेवल के चार हज़ार पाँच हज़ार तक भी ये स्टॉक आपको देगा। मैं भाई लिख के देता हूँ भाई पाँच हज़ार तक अगर स्प्लिट नहीं हुआ और बोनस वोनस नहीं दिया तो भाई ये शेयर आराम से आपको पाँच हज़ार तक देखेगा एक टाइम पे देखेगा। पाँच छः साल के अंदर अंदर आपको आराम से पाँच से दस हज़ार के बीच में ये रेंज मिलेगी आपको, ठीक है। तो चलो अब रुकते हुए पे, तब तक के लिए बाय बाय, your host दोस्त विशाल सुशील, टाटा।